नमस्ते फ्रेंड्स गार्टिंग विद वंदिना में आपका स्वागत है और आज मैं आपको यह भूगन वेलिया के फ्लावर दिखाते हुए वीडियो शुरू करती हूँ और आज इसी के बारे में बात होगी और कौन नहीं चाहता है कि भूगन वेलिया उनके यहां लगा हो और उसमें अच्छी फ्लावरिंग हो तो इसके लिए क्या कंडिशन रहनी चाहिए और कौन से फर्टिलाइजर जो इसमें अमेजिंग काम करते हैं यानि कि आपने दिया और इसके रिजल्ट आपको आठ से दस दिनों में दिखने लगते हैं उस तरह के ही बताऊंगी आपक साल इसमें फ्लावरिंग होती रहती है और आप जब इसको की कलर वेराइटी भी बढ़ा लेते हैं तो यह और भी ज्यादा बहुत सुंदर लगते हैं तो आपके गर्मियों के मौसम में जब मही जून के महीने में बिलकुल फूल कम हो जाते हैं सब जगह तो यह जो अपनी फ्लावरिंग करते हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं देखने में तो इसकी क्या रिक्वाइरमेंट है इसको पहले जानते हैं तो जब भी आप बुगन विलिया का पौधा गंबले में लगाएं तो उसको आप दो तरह से सेपप कर सकते हैं या तो आप उसे बहुत बुश कर दिया जाता है सूखने के बाद अब इधर की ब्रांचेश को देंगे देखेंगे तो यह प्रूनिंग होई है यह इसमें जैसे फ्लावर आए वे थे अब इसको भी प्रून कर देना चाहिए था लगता है यह चूट गया लेकिन यह देखे इस तरह से ऐसे जब छोटी- कि फूटाव आते तो नया फूटाव जब आएंगे तो उसी पर फूल लगते हैं तो यहां भी देखे ने प्रूणिंग की हुई है अगर आपको दिख रा हो तो यह देखिए यहां पर मैंने प्रूनिंग की हुई है और जस्ट इसके पीछे से नइफ उटाव आए हैं और उसे में फ्लावरिंग हुई है तो यह एक ट्रिक आपको अपनानी चाहिए बोगन वेलिया में इसका फर्टिलाइजर से कोई लेना देना नहीं है अब इसी तर हम आपको पूरे साल करने हैं हलकी हलकी प्रूनिंग पूरे साल करते रहने हैं जब भी फ्लावर चले जाए उसके बाद तो क्या है कि नए फुट आवाएंगे और फूल लगेंगे बोगन वेलिया को बहुत ही अच्छा रखना चाहते हैं और इसमें हमेशा फूल चाहते है हैं बहुत बार क्या होता है कि बहुत पते आते हैं फूल आते ही नहीं है तो इसके लिए क्या करें और पूरे साल इसको धूब जितनी तेज आप कुरे साल आपको धूप में रखना है कभी से चाया में नहीं रखना है तो जब जहां सबसे ज्यादा धूप आती हो वहां पर आप इसको रखेंगे तो खाद थोड़ा कम भी देंगे मिटी बहुत अच्छी नहीं भी बनाये होंगे तो भी फ्लावरिंग करते रहते हैं तो य लेकिन फिर भी आप देखेंगे तो इतने सुन्दर इतने वाइब्रेंट कलर इसमें आते हैं कि देखते ही मन खूश हो जाता है तो इतने प्यारे-प्यारे से कलर को उगाने के लिए इतना एफ़र्ट करने की जरूत नहीं है बस यह है कि इसको पूरे दिन की धूप में र और आप अपनी मन पसंद कलर विराइटी के जो आपके हां नहीं है उसको ले के आए तो मेरे यहां यलो कलर के नहीं थे तो इस समय मैं उसे ले करके आई हूं नए नर्सरी से पौदे यह 70-80 रूपए से ले करके और जितना बड़ा प्लांट रहता है उसी इसाब से दाम लग सकते हैं तो बुगनवेलिया में जब यहां फूल आ जाएंगे तो यहां से कट कर दूंगी तो यह पूरा यह हिस्सा निकल जाएगा और नीचे से फिर नए शूट आएंगे और फिर उसमें खूब एकदम बॉल जैसा से ले करके और फिर उसमें फ्लावरिंग होगी तो इ यह मैंने भीगाई हुई है सरसो की खली आप जितने भी बुगन में लिया है उसमें सरसो खली के अमीजिंग रिजल्ट पाएंगे आप दे करके देखिए और मैं हमेशा कोई ऐसी महंगी खाने नहीं देती हूं इसमें यह आपको 20-25 रुपए एक केजी में मिल जाएंगे और वो लगभग आपके चलेंगे अगर आपके 25-50 प्लांट में है तो भी छे महीने से उपर आप कहां चलेंगे क्योंकि क्वांटिटी जो इसकी लगती है बहुत कम लगती है तो सरसो खली किस तरह का होता है पहले यह दिखाती हूं यह देखिए फ्रेंड यह सरसो खली है जो इसकी तेख तेल निकालने के बाद के सरसो खलीक खाथ खात के तो आपको आसानी से पर नर्सरीच पे भी आजकल मिल जा रहा है और जहां पसुमों का चारा मिलता है वहां भी मिल जाएगा और जहां पर तेल निकाला जाता है सरसो का तेल निकाला जाता है चक्की पे वहां भी आसानी से 25 से 30 रुपए केजी का मिल जाएगा और एक केजी बहुत दिनों तक सालों च तो यह ऐसे तयार होते रहते हैं मेरे हाँ और लगभग लगभग जितने भी फूलों वाले पौध है उसमें देना है बहुत ज्यादा देखिए नहीं देना है केवाल इतना ही है लगभग यह हमने 50 ग्राम ले लिया हुआ है 50 ml के करी में पानी है और एक लीटर पानी में इसक स्लूशन बना करके रख लेना है आपको और इसको अपने बुगन वेलिया के पौधे में देना है और देखिए हमारे फूल है वह पूरे फूलों से लदे हुए हैं अभी तो इसमें जब इतनी सारे फूल है तो अभी में किसी तरह के केमिकल फर्टिलाइजर को नहीं देना है इसमें जब तक फूल है फूल जब खतम हो जाएंगे उनकी प्रूनिंग हम कर लेंगे तो हम क्या करते हैं कि जैसे ये वाला सलूशन बनाया और इसमें ही आधा चम्मज पुटाश लगभग धाई ग्राम के करीब में दो से धाई ग्राम इसको ले लिया पांच ग्राम त 25 रुपय का आधा केजी मिलता है और यही इसी तरह का पैकेट में ले आती हूं को इसका ऐसे ब्रांड तो नहीं है कि लोकल ही जो बड़ी बड़ी बोरियों में आते हैं उससे ही छोटे-छोटे पैकेट इसके बनाया जाते हैं और खाद बीज की दुकान पर यह आसानी से म देना है और केवाल इतना ही यह दो कॉंबिनेशन आपको देने से ही आप देख पाएंगे कि आपके जो फूल है बुगन वेलिया के इस सर्सोखली की खाद देने से बहुत ही इसके अच्छे कलर जो इसमें आते हैं तो यह कलर बहुत सुंदर आएंगे तो आप इसे एक लीटर डाइलूट कर लीजे और कोसिस यह करनी चाहिए कि जब भी हम इसमें पानी दें तो बहुत ज़्यादा नीचे से पानी गमले के नीचे से नहीं निकले तो वो मक्षियां भी लगेंगी और आपका जो फर्टिलाइजर है वो भी वेस्ट होगा तो इस चीज का ध्यान रखें कि उतना ही पानी दें जितना की पूरा गमला पानी से भर जा बहुत थोड़ा अगर निकलता है तो कोई दिकत नहीं है और यह जो फर्टिलाइजर आप बना रहे हैं यह आप बुगनवेलिया में दे सकते हैं हिबिसकस में दे सकते हैं एक जोरा म आप बना करके दीजे वही और सेम रेशियो रहेगा वही 15 दिन में आप इसको दीजे तो जो गर्मियों के फूल है उसमें तो आप पूटाश भी दे दीजे और अगर जनरल ऐसे ही फूल है तो आप यह केवल पूरी बढ़वार के लिए क्योंकि इसमें एन पीके भी रहता यानि नाइटोजन फॉस्फोरस और पोटेशियम और इसके अलावा माइक्रो न्यूट्रेंट भी रहते हैं जो कि आपके प्लांट्स को हेल्थी बनाते हैं और साथ के साथ जो केमिकल फर्टिलाइजर हम देते हैं उससे हमारी जो मिट्टी है वह एलकलाइन होती है उसको भी यह सुधारता है तो और जो इसमें जो सूक्ष में पोसक्तत्व होते हैं हमारे मिट्टी में उसको भी पढ़ावा देता है तो यह और निक हाद है अपने ज्यादा दिन रखा हो थोड़ी इसमें ला सकती है तो इस चीज का धिहान रखें कि जब भी आप बनाएं तो उ वरना आपको दिकत हो सकती है इसकी स्मेल से तो मैं अब इसको अपने प्लांट में देती हूं और पुटाश इसमें नहीं मिला रही हूं क्योंकि अभी पूरी फ्लावरिंग से भरा हुआ है जब इसकी हलकी प्रूनिंग करें तो आप पुटाश भी दे दें और इतना ही द ले करके देखिए आपके बुगनविलिया के जो फूल है उसके कलर बहुत सुन्दर आएंगे और बढ़वार तो बहुत अच्छी होगी ही होगी तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी हो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसलाई जरूर करिएगा मेरे चैनल में नए हो त अब सब्सक्राइब भी कर लीजेगा नमस्ते फ्रेंड्स